Gulbarga शहर के NOOR BAGH रोड और रोजा पुलिस स्टेशन लिमिट में एक नौजवान लड़के के दोस्तों ने कातिलाना हमला करके फरार होने का वाकया पेश आया है। बताया जा रहा है कि आज दोपहर में चार से पाँच बजे के दरमियान खमर कॉलोनी के रहने वाले मोहम्मद एहतिशाम उम्र उन्नीस साल अल करीम कॉलेज के फर्स्ट ईयर नर्सिंग स्टूडेंट पे उनके कुछ दोस्तों ने तेज़धार हथियार से हमला करके फरार हो गए हैं। मोहम्मद एहतिशाम को मनूर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। मनूर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल के एमडी डॉक्टर फारूक मनूर ने बताया कि लड़के की हालत काफ़ी नाजुक है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, कहा डॉक्टर फारूक मनूर ने। एसीबी बी डिवीजन दीपम एमएन ने हॉस्पिटल पहुंचकर मुआयना किया और रोजा पुलिस स्टेशन की टीम ने मुकाम पे पहुंचकर मुआयना किया और इन्वेस्टिगेशन चालू कर दिया है ताकि हमला करने वाले शख्स को जल्द से जल्द कानून की गिरफ्त में हो। आइए देखते हैं एक रिपोर्ट।